है दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वीवो के स्मार्टफोन में privacy password को कैसे ब्रेक करना है। अगर आप भी अपने privacy password को तोड़ना चाहते हैं और आपको मालूम नहीं है कि वीवो के स्मार्टफोन में privacy password को कैसे तोड़ा जाता है, तो आप सही वीडियो पर आए हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ट्रिक बताऊंगा जिसकी मदद से आप आसानी से आप वीवो के privacy password को तोड़ सकते हैं। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यहाँ से मैं अपने एल्बम्स के एप्लीकेशन पर क्लिक करूँगा क्योंकि वहाँ पर मैंने उस एप्लीकेशन पर privacy password रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एंटर your privacy password. तो मुझे मेरा privacy password पता नहीं है। नीचे आपको फॉरवर्ड पासवर्ड का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। Identity verification problem one, what was the name of your primary school, and second one, what was the name of your best friend in childhood. तो यहाँ से आपको दो इक्वेशन को सॉल्व करना है। पहले तो आपको अपने प्राइमरी स्कूल के नाम को एंटर करना है and second one best friend in childhood, जो आपका बेस्ट फ्रेंड है उसका नाम यहाँ पर एंटर करना है। अगर आपको दोनों आंसर्स पता हैं तो यहाँ से आंसर्स टाइप करके वेरीफाई पर क्लिक करना है। जैसे आप दोनों क्वेश्चंस को आंसर करेंगे तो ऊपर आपको वेरीफाई का ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप वेरीफाई कर सकते हैं और फिर से अपने privacy password को reset कर सकते हैं। अगर आपको दोनों प्रॉब्लम के आंसर्स मालूम नहीं हैं तो बस आपको बैक आ जाना है और यहाँ से आपको सेटिंग्स एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। सेटिंग्स एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ से आपको इस पेज को स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ से आपको सिस्टम मैनेजमेंट पर क्लिक करके यहाँ से अपने फ़ोन को reset कर लेना है। तो बैकअप एंड reset पर क्लिक करके इराज ऑल डाटा पर क्लिक कीजिए। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे जो भी आपके ऐप्स, डेटा और फेसबुक, इंस्टाग्राम अकाउंट है वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल के डेटा को लूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको बस क्लियर नाउ पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लियर नाउ पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन में जो भी accounts, downloaded apps, system app settings और जो भी अदर डेटा है वो ऑटोमेटिकली इरेज हो जाएगा। तो इस तरह आप इस ट्रिक की मदद से अपने privacy password को तोड़ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching it.